नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, HIMACHAL_PRADESH में atal medical research university के द्वारा आपका बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया गया था। ऑलरेडी आपके आंसर की जारी कर दी गई है, प्रोविजनल मेरिट लिस्ट भी जारी कर दी गई थी। आज आपकी जो फाइनल मेरिट लिस्ट है वो जारी कर दी गई है। अभी बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए जारी किया गया है। इवनिंग तक आपका जो पैरामेडिकल के विभिन्न कोर्सेज हैं उनके लिए प्रोविजनल लिस्ट जारी की जाएगी। तो अभी इस फाइनल मेरिट लिस्ट की अगर बात करें आपकी कैटेगरी वाइज बीएससी नर्सिंग के लिए अभी जस्ट आपका नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया है। तो इस लिस्ट में जिन कैंडिडेट के रोल नंबर दिए गए हैं या उनका नाम दिया गया है, केवल वही कैंडिडेट काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए। तो यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली मेंशन भी किया गया है, आप अच्छे से यहाँ पे देख भी सकते हैं। Only qualified candidate can fill choices for BSc nursing online counselling, qualifying marks for general category. ये मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है कि 35 मार्क्स जनरल कैटेगरी से अगर बिलोंग करते हैं और 35 से प्लस आपके मार्क्स है तो आप काउंसलिंग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और अदर जो रिजर्व कैटेगरी है उनके लिए 30 मार्क्स है, वो मिनिमम आपके जो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट आपका कंडक्ट करवाया गया था उसमें आपका रिक्वायर्ड किया गया था। अब एक और चीज़ इसमें आपको जानना ज़रूरी है, क्योंकि इसमें आपका जो एक स्टेट कोटा है और दूसरा आपका मैनेजमेंट कोटा है, दो कोटे से आपके जो सीटें हैं वो फुलफिल की जाएगी। गवर्नमेंट कॉलेज में सारी की सारी जो सीटें हैं वो आपकी स्टेट कोटा से फिल की जाएगी। प्राइवेट कॉलेज में आपके दो कोटा, ये स्टेट कोटा और मैनेजमेंट कोटा के तहत आपकी सीटें हैं फिल की जाएगी। अब काफ़ी सारे कैंडिडेट का ये था कि सर हम क्या स्टेट कोटा के तहत ही प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं, मैनेजमेंट कोटा से नहीं। तो यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली लिखा है कि all HP state quota candidate are eligible for management quota seat also. तो जो मैनेजमेंट कोटा के तहत सीटें रहती है उनमें भी जो HIMACHAL_PRADESH के रेजिडेंट है, जो मूल निवासी हैं, तो वो भी मैनेजमेंट कोटा के तहत भी अपनी सीट है वो ले सकते हैं, एलिजिबल हैं वो कैंडिडेट, बस उन्होंने ये स्कोर अपना किया हो और इस लिस्ट में उनका नाम हो। तो इस लिस्ट में आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कैटेगरी रैंक वो दी गई है, ओवरऑल मेरिट रैंक है, अपने रोल नंबर आप, आप आपका नाम, कितने मार्क्स आपके आए हैं, कौन सी कैटेगरी से हैं और आपका इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से है या नहीं है जनरल कैटेगरी में भी, तो नो लिखा हुआ है यहाँ पे। तो इस तरीके से आपका कैटेगरी वाइज ये जनरल की स्टेट कोटा की है जनरल में आपकी एचपी की, और इसके अलावा अदर कोटा की भी आप देख सकते हैं। ये इस लिस्ट में जो भी ये फाइनल मेरिट लिस्ट है, इसके बाद में कोई भी करेक्शन होके आपको कोई भी लिस्ट देखने को नहीं मिलेगी। तो इस लिस्ट में जिन जिन कैंडिडेट का नाम है वो सभी कैंडिडेट आप बीएससी नर्सिंग काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब कॉलेज चॉइस की बात करें कि आपको फर्स्ट राउंड काउंसलिंग की कॉलेज चॉइस कब से फिल करनी है, तो आज आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो जारी कर दी गई है, ये फाइनल मेरिट लिस्ट है। अब आपकी जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग के लिए जो चॉइस फिलिंग करनी है वो छः नौ से, मतलब कि आज से आपकी स्टार्ट हो जाएगी। अभी नोटिफिकेशन आपको आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगा, तो आप लॉगिन करके अपनी कॉलेज चॉइस फिल कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपको एक सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करवा सकूं जिसके माध्यम से आपको किस तरीके से अपनी कॉलेज चॉइस फिल करनी है और किस तरीके से सबमिट करना है। तो ये प्रोसेस आप छः नौ दो हज़ार बाईस से ग्यारह नौ दो हज़ार तक आप अपनी जो कॉलेज चॉइस है फर्स्ट राउंड के लिए वो फिल कर सकते हैं। और प्रोविजनल सीट एलोकेशन है फर्स्ट राउंड का वो चौदह नौ को जारी कर दिया जाएगा और फाइनल सीट एलोकेशन है वो सोलह, दो दिन बाद में। और फिर आपको जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में जिन कैंडिडेट को सीट एलोकेशन हुआ है वो कैंडिडेट रिपोर्टिंग करवानी होगी और उनकी डेट दी गई है सत्रह नौ दो हज़ार बाईस से इक्कीस नौ दो हज़ार बाईस के बीच में। तो आप अपने डॉक्यूमेंट वगैरह ऑलरेडी प्रिपेयर रखिए जिससे कि आपको एडमिशन लेते टाइम पे या रिपोर्टिंग के टाइम पे किसी तरह की कोई इश्यू नहीं हो। फिर जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में जो सीटें वैकेंट रहेगी उनकी बीस नौ दो हज़ार बाईस को लिस्ट जारी कर दी जाएगी। तो दोस्तों फिलहाल के लिए ये अपडेट थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ में। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।